कर्म भल मरने के बाद स्वर्क के द्वार पर चार विक्ति खड़े थे इन चार विक्तियों में पहला राजा था दूसरा एक बिजनिसमेन था तीसरा पंडित था और चोथा एक आम आदमी मजदूर था किसी को भी यह पता नहीं था कि कौन स्वर्क के अंदर परवेश कर पाएगा और कौन वहीं से वापस लोटा दिया जाएगा सब स्वर्क का दर्वाजा खुलने की राह देख रहे थे और आपस में बाते कर रहे थे जैसकि राजा को मनने से पहले से ही आदत थी उसने अपनी बात सबसे पहले वताई राजा ने कहा मैं बहुत प्रक्षात राजा हूं मैंने धर्टी पर अपना बहुत नाम कमाया है इसलिए पूरी संभावना है कि मैं ही स्वर्क जाओंगा फ्र ब्यापारी ने अपनी बात सामने रखी वह बोला मैंने धर्ती पर खूब धन कमाया और उस धन से मैंने सेकड़ों लोगों की मदद की इसलिए मैं ही स्वर्ग का हगदार हूँ अब बारी थी पंडित की तो पंडित ने मुझ खोला और सब को यह कहा चाहे तुम जो सोच लो लेकिन यह बात तो तैह है कि स्वर्ग के दर्वाजे खुलेंगे तो मेरे लिए ही सब जानते हैं कि पंडित दिन राद भगवान को याद करती है लेकिन सभाविक है कि स्वर्ग में पंडित का स्वागत किया जाए जब सब ने अपना-पना पच्छरक दिया तब सब की नजर उस मजदूर पर थी जो चुपचाप अपनी नजरे नीचे जुकाए बिना कुछ बोले वही पर खड़ा रहा स्वर्ग का दर्वाजा खुला और वहाँ पर एक देवदूत आकर खड़ा हो गया देवदूत के हाथों में एक पुष्टक थी जिसमें इन सभी के कर्मों के बारे में लिखा हुआ था देवदूत ने सबसे पहले राजा को अपने पास बुलाया और उस से पूछा तुम बताओ तुमने अपने जीवन में क्या क्या अच्छे कर्म किये हैं मैं उन्हें इस पुष्टक में देखकर फैसला करूँगा कि तुम्हें अंदर आने देना है या नहीं राजा ने कहा मेरा राज जितना बड़ा था उतना ही समरित था और मेरी राज के सभी लोग खुशाल थे सभी बड़े आनन से रहते थे मैंने उन्हें कभी किसी भी चीज की कमी नहीं होने दी यही मेरे अच्छे कर्म है देव दूत ने अपने पुष्टक में देखा और देखने के बाद राजा से कहा तुम सच बोलते हो तुमने अपने राज की प्रजा को बहुत सुखी रखा था लेकिन तुमने अपने राज की सीमा को बढ़ाने के लिए जितने युध किये उन युध की वज़ा से हजारो सैनिक ने अपनी जान गवा दी उन हजारो सैनिकों के परवार के दुख का कारण तुम बने थे इसलिए तुम स्वर्ग में नहीं आ सकते तब ब्यापारी ने उससे कहा मैंने सैकड़ो लोगों को खाना खिलाया है कई आस्रमों में दान दिया है कई निरास्रित दोगों के लिए घर बना कर दिया है यह मेरे अच्छे कर्म है देवदूत ने फिर से अपनी पुस्तक में ध्यान से देखा और देखने के बाद ब्यापारी से कहा तुम्हारा कहना भी ठीक है कि तुमने बहुत दान धर्म किया है लेकिन यह दान धर्म तुमने जिन पैसों से किया है उन पैसों को कमाने के लिए तुमने नजाने कितनी जूट बोले हैं कितनी हेर अफेरियां की हैं और कितनी मिलावटे की हैं इसलिए तुम भी स्वर्ग में नहीं आ सकती जब पंडित से यही सवाल किया गया तो पंडित ने बड़े ही आत्म विश्वास के साथ कहा मैंने अंगिनत लोगों को ग्यान दिया है हजारों यग्य और पुजाएं की हैं और दिन रात भगवान का जाप किया है इस से अच्छे कर्म और क्या ही हो सकते हैं देवदूत ने अपनी पुष्टक के अंदर जाग कर देखा और पंडित से कहा आपने जितने भी लोगों को जो भी ग्यान दिया है उन बातों पर खुद कभी अमल नहीं किया आपने यग्य पुजा या भगवान का नाम निश्वार्थ भाव से कभी नहीं लिया इसलिए आपका भी स्वग्मियाना प्रतबंधित है मजदूर यह देखकर हैरान था वह अब तक जिसे महान समझता आ रहा था उसकी ब्याक्या स्वर्ग के दर्वाजे पर आकर बदल गई थी धर्ती पर जिन कामों को अच्छा समझा जाता है उनका यहाँ पर कोई मूली नहीं था यमदूत ने जब इस मजदूर को अपने पास बुलाया और इससे पहले किवा उससे उसके अच्छे कर्मों के बारे में पूछता मजदूर बोल पड़ा प्रभू मैं जानता हूँ कि मैं भी स्वर्ग में आने के लायक नहीं हूँ लेकिन फिर भी एक बार बाहर से ही स्वर्ग को जाग कर देखना चाहता हूँ बस इससे जादा मेरी कोई इच्छा है ही नहीं क्योंकि ऐसी इच्छा पालने के लिए मैंने जीवन में कुछ भी नहीं किया है मैं पूरा दिन मेहनत करता और जो भी पैसा कमाता उन्हीं अपने परवार के पालन पोसर में खर्च कर देता इसलिए दान धर्म के लिए कुछ बचता ही नहीं लोगों की भला मैं क्या सेवा करता क्योंकि काम के बाद जो थोड़ा सा समय मिलता उसको अपने ही बुढ़े माबाब की सेवा में बिता देता और यह सब करने के बाद भी मैं कभी कभी मंदिर भी चला जाता और भगवान से जैसा भी मुझे दिया है उस जीवन के लिए धनवात कहता देवदूत ने अपनी पुस्तक में बड़े ध्यान से देखा और थोड़ी देर देखते ही रहा फिर उसने मजदूर से पूछा कि तुम याद करके बताओ तुमने कभी कोई अच्छा कान किया होगा मजदूर ने थोड़ी देर सुचने के बाद बोला हाँ मुझे थोड़ा थोड़ा याद है एक बार मैं बहुत भोखा था और मैं खाना खाने ही बैठा था कि एक बहुत ही कमजोर कुट्ता जो ठीक से चल भी नहीं पा रहा था वह मेरे पास आ गया और मेरे खाने को देखनी लगा तब मैंने अपनी रोटी उसे खिला दी और उस दिन मैं खुद भोखा सो गया था मजदूर की बाद सुनने के बाद देवदूख मुस्कुराया और मजदूर को बड़े सम्मान से स्वर के अंदर लेकर गया दोस्तों अच्छे कर्म, लोब, मोह, माया इन सब भाव में आकर नहीं किये जाते और ना ही उन्हें अच्छे कर्मों की स्रेडी में गिना जाता है निश्वार्थ भाव से किया गया एक ही अच्छा कर्म भी आपके जीवन के सारे पाप धोने की सक्ती रखता है इसलिए जब भी मौका मिले निश्वात भाव से और अच्छे मन से अच्छे कर्म किया करें